हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में अपन बात करेंगे कि कैसे आप vestacp login पे एसएसएल लगा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे ये vestacp का लॉगिन है, जब अपन यहाँ पे जब ओनली डोमेन यहाँ पे आप सर्च करोगे तो उस पर तो यहाँ पे एसएसएल है। ओके, एंड वो वाला एसएसएल मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि जब आप डोमेन ऐड करते हो डोमेन ऐड करते हो तो यहाँ पे जैसे आपने डोमेन डाला एंड उसके जस्ट एडवांस ऑप्शन पे जब आप क्लिक करते हो SSL and Let's Encrypt select करने के बाद जब आप ऐड पे क्लिक करते हो तो WebSite पे एसएसएल आपका लग जाता है, लेकिन अपने को लगाना है vestacp login पे। vestacp login क्या है? vestacp login है कि इसके आगे पोर्ट नंबर भी आता है। तो जस्ट मैं आपको शोकेस करता हूँ कि जस्ट मैं इसमें लॉगिन करता हूँ पोर्ट नंबर लगा के, एंड फिर यहाँ पे मैं इसको करता हूँ रन। ओके, तो यहाँ पे देखो ये नोट सिक्योर आ रहा है। जैसे ही मैं यहाँ पे डोमेन डाटा डालता हूँ आईपी की जगह तो ये यहाँ पे नहीं हो रहा है। एंड ओनली जब आप डोमेन यहाँ पे रन करते हो तो उस पर आपका एसएसएल लगा हुआ है। ओके, सो इसके लिए क्या क्या करें, अभी मैं इसको जैसे रिलोड करके आपको दिखा देता हूँ एंड रिलोड में भी आपको ये आएगा। ओके, सो उसके बाद क्या करना है, ये कमांड्स आपको टीएक्सटी फाइल में मिल जाएंगी। तो क्या करना है, यहाँ पे सभी जगह अपना डोमेन आप रिप्लेस कर दें। ओके, जो डोमेन यहाँ पे ऑलरेडी ऐड है उसका, ठीक है, यहाँ पे सब जगह मैंने यहाँ पे डोमेन ऐड कर दिया है। जस्ट आपको कमांड्स हैं कॉपी पेस्ट करनी है, तो यहाँ पे आना है, मैं इसको करता हूँ क्लोज। यहाँ पे टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ मैं एक। तो फर्स्ट कमांड आपको जस्ट कॉपी एंड पेस्ट यहाँ पे करनी है, सेकंड वाले भी यहाँ पे आपको कॉपी पेस्ट करनी है। ओके, जस्ट कॉपी पेस्ट मैंने यहाँ पे किया। उसके बाद वाली कमांड है, आप इसमें ज़रूर करें कि यहाँ पे मैं इसको थोड़ा स्पेस बीच में मैं मेंटेन कर देता हूँ, तो उससे पता लग जाएगा कि ये अलग अलग कमांड्स हैं। ओके, तो फिर ये वाली कमांड आपको कॉपी करनी है। यहाँ पे आप भूल मत जाइए, अपना डोमेन यहाँ पे आपको डालना है। जस्ट मैं इसको कॉपी करता हूँ, मैंने इसको पेस्ट किया, क्लिक एंटर किया, ये वाली कमांड पेस्ट कॉपी की एंड इंटर की। तो ये क्या कर रहा है कि जो अपना एग्जिस्टिंग जो एसएसएल है, जो Let's Encrypt से अपन ने इसमें लगाया है, ये देखो एसएसएल सपोर्ट यहाँ पे लगा हुआ है, तो उसको ये इस इस वाले पे जो ये इस पे अप्लाई कर देगा। ठीक है, तो आपके मेन डोमेन पे एसएसएल होना चाहिए तभी ये होगा। उसके बाद क्या क्या करना है, इस पे क्लिक करना है, तो ये आ, यहाँ पे टर्मिनल में आपको डालना है सीडी, मतलब इस वाले फोल्डर में अपन जाएंगे होम एडमिन कॉन्फ़िग वेब वाले के अंदर। तो जस्ट इंटर मैंने किया एंड ये आने के बाद यहाँ पे जस्ट ये तीन चार कमांड्स हैं, ये परमिशंस की कमांड्स हैं, तो ये आपको अप्लाई कर देनी है। तो जस्ट वन बाय वन आप सभी कमांड्स यहाँ पे कॉपी एंड पेस्ट कर दें।
Okay, so just copy and paste it here, click enter and सारी कमांड्स डालने के बाद आपको क्या करना है, जो vestacp है उसको आप रीस्टार्ट यहाँ पे कर लें। तो सर्विस vestacp रीस्टार्ट ये वाले कमांड्स हैं, इसको मैं करता हूँ कॉपी, पेस्ट किया एंड क्लिक एंटर। तो यहाँ पे जो रीस्टार्ट है वो हो चुका है। अभी आता हूँ मैं यहाँ पे एंड जस्ट इसको रीलोड करता हूँ, जस्ट बूम, यहाँ पे एसएसएल अपना ऐड हो चुका है, वो भी पोर्ट के साथ। ओके, अभी अपन इसको लॉ लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन डिटेल वही है, ये यहाँ पे मैंने पेस्ट की थी and just paste it, click on login. तो यहाँ पे विथ एसएसएल अपन यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। तो मैं जस्ट कॉपी करता हूँ, यहाँ पे क्या मैं आईपी की जगह अभी डोमेन ही रख देता हूँ, बिकॉज अपन ने डोमेन में एसएसएल यहाँ पे डाल दिया है। ओके, लेकिन आपका यहाँ पे पहले ये ये वाला एसएसएल यहाँ पे होना चाहिए, तभी इस पे यहाँ पे आपका एसएसएल ऐड होगा।